टाव 5 best laptop for creators के लिए तो बही अगर आप a s a creator काम करते हैं यह वीडियो मैं specially आपके लिए करूँ प्लस अगर आपका प्रेट 40,000 से भी कम है यह वीडियो specially आपके लिए यार वीडियो को बुरा देखने हैं श्क्रेपर मत करना start करते हैं बात करते हैं number 5 की number 5 की बात करते हैं लेकि number 5 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो मैं आपको laptop बताऊँ पर for creators के लिए and for developers के लिए बहुत अगड़े होने वाले हम बात करते है number 5 की number 5 पर यार मैंने रखा है HP 410 को अगर इस laptop की बात करो यार मुझे बहुत ऐसे बंदे मैं सीगरते है जिनको HP का laptop चाहिए होता है जिनको Dell का ही laptop चाहिए होता है अगर आप भी उन मैंसे आते हो अगर आपको भी HP का ही laptop चाहिए तो HP 410 आपके लिए best deal हो जकता है अब भी इसके specification की बात करें तो ये दो colors में देखने को मिलता है white color में silver color सौरी आता है and इसका black color देखने को भी मिल जाता है तो black color में मुझे ज़्यादा suit किया तो अगर आपने जाना है तो black color देख लेना है उसके बाद हम इसके display की बात करते हैं तो आपको 16 refresh rate के साथ इसकी display quality देखने को मिलेगी जो कि मैं average कहा सकता हूँ इसकी इतनी भी मतलब display जो है वो तगड़ी नहीं होती and आप इतना भी expect नहीं कर सकते कि आपको 40,000 के budget में बहुत अगड़ी display देखने को मिलेगी ठीक है उसके बाद processor की बात करें आपको i3 11th generation के साथ देखने को मिलेगा तो latest processor कोई भी problem नहीं आने वाली i3 जो 11th generation है सच में बहुत दगड़ा है आपने जो भी heavy software यूज़ करना है जा creator काम करना है जा developer काम करना है उसके बाद हम बात करते है आपको 8GB RAM मिल जाते है अपको 16GB तक कर सकते हैं अपको इसमें SSD ही देखने को मिलेगी SSD का benefit यह होता है अगर आप data गरा transfer जादा करते हो वो जल्दी हो जाता है as comparison किया जै HDD के साथ ठीक है ग्राफिक कार की बात करूँ आपको integrated graphic card देखने को मिल जाते है तो भी अगर आपने office पर करना है उसके बाद भी अगर आपने college university के related आपको चाहिए अगर आपने वीडियो आइटिंग करनी है आप इस laptop पे कर सकोगे लेकिन अगर आपने gaming करनी है आपको विंटो 10 मिल जाएगी बेंटर की बात करूँ आपको 7 hours का बेंटरी backup पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस आपको 41,000 के बढ़र में HP forwarding देखने को मिल जाएगा तो बही main specification तो मैंने आपको बता दिये HP forwarding के प्लस मैं आपको कहा देना चाता हूँ मैंने सभी laptops के जो buying link है description box में दिये हूँ है अगर आपने check out कर सकते हो अगर आपने purchase करने देखना चाते हो deeply देखना चाते हो जैसे भी करना चाते हो आप कर सकते हो अगर आगे बात करता है number four की number four की बात करो number four पर यार मैंने रखी है MI notebook forwarding को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले इसका design है and build quality है वो बहुत तगड़ी है उसके बाद अगर आपको को काम ऐसा करते हो कि आपको typing के जादा करनी पड़ती है तो भी आपके लिए ये laptop perfect deal हो सकता है and इसके specification बहुत अगड़े देखने को मिल जाते हैं मैंने आपको पहले बता दिया कि इसकी display quality अच्छी मिल जाते हो उसके बाद आपको i5 देखने को मिलेगा 10th generation के साथ तो processor आपको तगड़ा मिल जाता है अगर आपने video editing बगारा भी करनी है जा gaming बगारा भी करनी है आप इ ग्राफिक देखने को मिल जाता है प्लस आपको mx350 2GB देखने को मिल जाता है लेकिन 2GB ग्राफिक कर का price increase हो जाता है वो आपको मिल जाएगा 47,000 के budget में जो कि अपने budget से उपर चल जाता है ठीक है आप उटेनी system की बात को आपको window 10 मिल जाते है आप battery की बात करूं आपको 10 hours का battery backup provide कर देगा प्लस आपको 60 hours का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं इसका प्राइस भी आपको 41,000 के budget में MI notebook forwarding देखने को मिल जाएगा तो मैंने आपको बता दिए MI notebook forwarding के अभी minus point की भी बात कर लेते हैं तो minus point से इसका ये देखने को मिलता है कि जो RAM में उस आप नहीं कर पाओगे इस laptop का सच में एक minus point आ जाता है तो that's why मैंने इसको number 4 पर रखा और कोई भी रिजन नहीं है ठीक है अगर आपको 8GB रहा है minimum है तो भई आप इस laptop के और जा सकते हो बहुत अगरा laptop देखने को मिल जाता है ठीक है आगे बात करते हैं भी number 3 की number 3 की बात क आपको इसके साथ लिंडो वो बैग भी देखने को मिल जाता है जो कि laptop बैग है अगर आपने अपने laptop को carry करना है आप इस जो बैग में है वो कर सकते हो प्लस भाई इसका price range बहुत सही है price range के according देखा दे आपको specification बहुत तगड़े देखने को मिल जाते है मैं ज्यादा समय नहीं करता है मैं इसके जो मिन स्पैसिफिकेशन है वो आपको बता देता हूं थोड़ा से डीपली हम बात कर लेते हैं तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 फुल एस्टी प्लस डिस्प्ले मिल जाती है जो कि 16 रिफ्रेश्ट के साथ आते हैं प्रसासर की बातों को i3 10th generation के साथ में मिल जागा आपको 11th generation के साथ भी देखने को मिल जागा जितना आप यह करोगी उसके recording मिल जागा तो i3 10th generation के पास भी चल जातो यार वो भी प्रसासर बहुत अगरा मैंने लिंक प्रवाइड किया एक पर आप इसको चैपर जरूर करना है ठीक है storage की बात करूँ आपको 8 7 hours का battery backup provide कर देता है प्राइज की बात करूँ इसका प्राइज को 37,000 के बज़र में लिनोव वो आइडिया पैट स्लिम 3 आई देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको बता दे लिनोव वो आइडिया पैट स्लिम 3 आई के भी प्लस मैं आपको कहा देना चाता हूँ अग अगर मैं लिनोव वो बैक की बात करूँ ना उसका प्राइज आपको 2000 देखने को मिलता है तो जो कि आपके लिए ही प्लस मैंट है स्पैसिफिकेशन भी तगड़े मिल जाते है उसके बाद इसका प्राइज बहुत आपैसा है यह यह कई बंदे होते हैं अगर आप 40,000 भी यह नहीं कर सकते हैं आपके लिए मैं लैप्टॉप यह वाला बताया है इसलिए मैंने इसको रखा है नमबर थ्री पे लैप्टॉप पूरा लोड़ेड अगर आपने ऐसा क्रेटर काम करना आप इसली नॉम्री कर सकते हैं आपको कोई भी इशू प्राब्लम नहीं आने वा हो गया बहुत चीज सही प्रवाइड कर देता है अपने कस्तमर्स को तो यार लिनोवो प्रेंट है मैंने आपको पहले भी बता देए अभी मैं रीपीट नहीं करने वाला आगे बात करते हैं नमबर टू की बात करो नमबर टू पर यार मैंने रखिया असूस विवर बुक आप 15 को अगर इस लैप्टाप की बात करूं सबसे पहले अगर आपको एक स्लिम एंड स्टालिश डिजान चाहिए यह लैप्टाप आपके लिए पॉफेक्ट डील होने वाला है एंड स्पैसिफिकेशन भी आपको पूरे लोडड़ मिल जाते हैं आपको फिंगर प्रिंट एक्सपेक्टन नहीं कर सकते प्रसेसर की बात करूं आपको आई थ्री 11 जुमरेशन के साथ मिलेगा जो की लेटेस्ट प्रसेसर है तगरा प्रसेसर है प्लस में आपको बता देना चाहते हूं असूस विवबुक अल्ट्रा 15 जो है वो 2020 मॉडल में आपको बता रहा हूं ठी ग्राफिक कार की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते है अपग्रेट आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाते हो अपको विंटो 10 मिल जाते है प्लस आपको MS Office मिल जाता है 2019 version बैंटरी की बात करूं आपको 6-7 आवर्स का बैंटरी बैकप पर वाइड कर देता ह असूस विवबुक अल्टरा 15 देखने को मिल जाएगी तो बही में स्पैसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिया असूस विवबुक अल्टरा 15 के भी अगर आप इस लैप्टप के और चले जाते हो यह लैप्टप भी बहुत तगड़ा हो जाता है एंड इसके बज़ेट करती है अपके लिए बहुत ज्यादा तगड़ा हो ने वाला है असूस के और आप जा सकते हो जैसे भी आपने काम करना आज़ा क्रेटर काम करना आज़ा डिवालपर काम करना आप इसली नॉर्मली स्मूथ ली कर सकते हो कोई प्राब्लम इशू आपको नहीं आने वाली अगर मैंने आपको पहले ही बता दिया था जो लिनोवो हो गया असूस हो गया एंड जो इसर हो गया वह बहुत सही चीज़ परवाइड करते है अपने कस्तमर्स को प्लस इसके स्पैसिफिकेशन बहुत तगड़े मिल जाते हैं मैं आपको बता देना चाता हूँ अगर आप थोड़ा सा इंक्रीस हो जाता है 40,000 से तो आप इस लैप्टव के और जा सकते हो गर मैं इस लैप्टव की बात को 45,000 के बज़े में देखने को मिल जागा एंड स्पैसिफिकेशन बहुत अग्रे हैं अभी बात करते हैं इसके स्पैसिफिकेशन की तो डिस्प्ले की बात कर है और आपको 512 भी देखने को मिल सकते है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है जो भी आपने लेनी है आप ले सकते हो थोड़ा सा प्राइज इंक्रीज हो जाएगा 512 GB अगर आप लेते हो ठीक है ग्राफिक कार की बात को नवीडिया जीफो MX350 कर देता है प्राइज की बात करूं आपको 45000 के बज़ट में इसर इसपायर 5 देखने को बल जाएगा तो मैंने आपको बता दिये इसर इसपायर 5 के भी अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो इसर लैप्टॉप आपके लिए पॉफेट डिल हो सकता है अगर आपका बेर 41000 है या 40,000 है आपके लिए असूस लैप्टॉप बैस्त दील हो सकते है अगर आपको 35000 है तो लिनोवो लैप्टॉप आपके लिए बहुत अगरा हो जाता है तो यार अभी मैंने आपको 35000 चले के 40,000 से अपर भी जो बज़ट है उसके बारे में भी आपको बता दिया तो आप यार वीडियो को लाइक करते ना, कमेंट करते ना, शेयर करते ना, दोस्तों को भी देना, प्लस भी अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो, आप मुझे कमेंट शेक्शन में कमेंट कर सकते हो, एंड मगर मेरा रेपलाई जल्दी नहीं आता, इंस्ताग्राम आइडी मेरी ही हुए है, वहाँ पर मैं ऐसे ही कर ले न, वहाँ पर मैं रेपलाई जल्दी कर दे, तो अभी मेलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो को साथ, थेंक्यू